हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारा YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो UKPSC के द्वारा दोस्तों कल आपका कनिष्ठ सहायक का एग्जाम पेपर करवाया गया था। तो उसी संबंध में दोस्तों UKPSC के द्वारा एक प्रेस नोट जारी किया गया है। आप में से कई सारे दोस्तों का दोस्तों एग्जाम पेपर भी था और पेपर का लेवल आप लोगों ने देख लिया होगा कि पेपर का लेवल दोस्तों अच्छा था, हार्ड लेवल का आपका पेपर बनाया गया था। खासकर जो आपके प्रश्न पूछे गए थे जीएस वाले सेक्शन से और रीजनिंग वाले सेक्शन से, रीजनिंग की जगह पे मैथ्स के क्वेश्चन पूछ दिए गए थे। और दोस्तों हिंदी भी दोस्तों जो ऑप्शंस हैं, क्वेश्चन है, वह थोड़ा सा टिपिकल टाइप के पूछे गए थे। रेगुलर प्रश्नों का अभाव था। और अगर आप उत्तराखंड देखेंगे तो उत्तराखंड भी दोस्तों आपकी ठीक-ठाक लेवल की पूछी गई थी। वैसे उत्तराखंड तो नॉर्मल ही था, लेकिन एग्जाम का जो अगर हम लेवल बात करें, क्योंकि जो प्रश्न थे वो इस प्रकार के थे कि आपको दो ऑप्शंस में कंफ्यूज करवा रहे थे, ठीक है। तो उसी बेसिस पे आप लोग का दोस्तों एग्जाम पेपर पूरा हो चुका है और UKPSC के द्वारा दोस्तों यह प्रेस नोट जारी किया गया है। उसके बाद में कई सारे लोगों के कमेंट्स भी मैं देख रहा था कि यार कनिष्ठ सहायक के पेपर की जगह पे पीसीएस प्री क्या ऐसा पेपर पकड़ा दिया। तो दोस्तों बिल्कुल पेपर देख के ऐसा ही लग रहा था कि पेपर का लेवल बहुत हार्ड है। लेकिन दोस्तों देखिए उस हार्ड लेवल से ना आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए पेपर का लेवल हार्ड ज़रूर है, लेकिन उसकी जो मेरिट जाएगी, जो कट ऑफ जाएगी, वो भी पक्का कम ही जाएगी, ठीक है। अगर पेपर हार्ड आता है ना तो जो आपकी कट ऑफ होती है वो ऑटोमेटिकली दोस्तों कम हो जाती है। अगर पेपर इजी आता, मॉडरेट आता, तो आपकी कट ऑफ वहाँ 75 से 80 रह सकती थी। आप पेपर यहाँ पे दोस्तों हार्ड पूछा गया है तो 60 के आसपास या 58, 59 के आसपास दोस्तों आपकी जनरल कैटेगरी में कट ऑफ रहने की उम्मीद है टाइपिंग के लिए, ठीक है। बाकी जब ऑफिशियली आंसर की आ जाएगी दोस्तों उसके बाद ही लगा पता लग पाएगा, क्योंकि अभी बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं दोस्तों जिनके एग्जैक्ट आंसर किसी को भी नहीं पता है। 10 से 15 ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके एग्जैक्ट आंसर क्या होंगे अभी किसी को भी नहीं पता है। दो दो ऑप्शंस में कंफ्यूजन है, लेकिन जब भी आपके दोस्तों आंसर की आएगी उसके बाद ही फाइनली पता लग पाएगा कि कितना आपका सेफ स्कोर हो सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आप अट्ठावन साठ के आसपास है, साठ से प्लस हैं, तो टाइपिंग के लिए मेरे हिसाब से आप लोगों का नाम आ जाना चाहिए। हो सकता है इससे कम में भी आ जाए, बाकी आंसर की पे दोस्तों यह डिपेंड करेगा। आप देखिए दोस्तों कल आप लोगों का एग्जाम पेपर हुआ था पाँच मार्च दो हज़ार तेईस को ग्यारह बजे से एक बजे के बीच में, और राज्य के कुल तेरह केंद्रों में दोस्तों या तेरह जनपदों में टोटल 412 परीक्षा केंद्र सकुशल शांतिपूर्वक ढंग से बनाए गए थे, ठीक है। यानी कि 412 परीक्षा केंद्रों में यह परीक्षा संपन्न हुई है, जिसमें कुल पंजीकृत जो अभ्यर्थी थे वो थे एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ उनतालीस अभ्यर्थी थे। इनके सापेक्ष दोस्तों परीक्षा में उपस्थित होने वाले अभ्यर्थी केवल एक लाख चौदह हजार बावन थे, ठीक है। इस प्रकार उपस्थिति कुल अड़हत्तर दशमलव पाँच जीरो परसेंट यानी कि एक लाख चौदह हजार बावन लोगों ने दोस्तों यह एग्जाम पेपर दिया।
है। प्रश्नगत परीक्षा में सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन और सामान्य हिंदी के एकल प्रश्न पत्र में सौ प्रश्न एवं समयावधि दो घंटे थी। कुछ सौ प्रश्न पूछे गए थे, दो घंटे थी। अब देखिए दोस्तों, इसमें भी आपने देखा होगा कि कल बहुत सारा बवाल भी मचा है कि आयोग के द्वारा जो आपका पेपर सेट है ना, उसके ऊपर ए बी सी डी लिखा गया है, लेकिन आपका जो पेपर सेट है ना वो बिल्कुल एक ही है। ए में भी वही पेपर है, बी में भी वही पेपर है, सी में भी वही पेपर है, तो डी में भी वही पेपर है। तो इससे दोस्तों एक कन्फ्यूजन आपका एक क्रिएट होता है कि अगर कभी नकल होती है या कोई नकल कराने वाला गिरोह अभी भी है शामिल, तो उनको इस प्रकार के प्रकरण में नकल कराने में आसानी हो सकती है, क्योंकि सभी पेपरों के सेट आपके समान हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये विवाद का कारण भी है दोस्तों। लेकिन UKPSC का ये कहना है कि उक्त प्रश्न पत्र के सभी सीरीज यथा ए, बी, सी तथा डी में प्रश्नों का क्रमांक भिन्न भिन्न न होकर एक समान था तथा प्रश्नों के क्रम की जानकारी परीक्षा सकुशल समाप्ति के उपरांत प्राप्त हुई है। अतः इस संबंध में आयोग द्वारा स्पष्ट किया जाता है कि प्रश्न पत्रों की सभी सीरीज में प्रश्नों का क्रमांक एक होने से परीक्षा की शुचिता किसी प्रकार से प्रभावित नहीं हुई है। अब दोस्तों देखिए, आयोग का ये कहना है, लेकिन इसमें दोस्तों आयोग को कहीं ना कहीं सुधार करना चाहिए कि ये कितना बड़ा आयोग है यार, वो ए, बी, सी और डी चार सेक्शंस बनाने होते हैं और वो एक ही सेक्शन में एग्जाम पेपर छाप के दे दे रहा है। तो कहीं ना कहीं ये लापरवाही है आयोग के कर्मचारियों की। और अगर कोई भी दोस्तों जो नकल विरोधी नकल जो कराने वाली गैंग अगर अभी भी मौजूद है तो उसके लिए दोस्तों बहुत सरल हो जाता है कि चारों पेपर सेटों में वो नकल कराए, ठीक है। वैसे उम्मीद ये करते हैं दोस्तों ऐसा कुछ ना हुआ हो इस पेपर में, क्योंकि आपको ही पता है कि मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स होते हैं वो ए, बी और सी और डी, हर कोई ये सोचता है कि पेपर अलग अलग होगा, लेकिन वहाँ पर एक ही पेपर था। तो बाद में अभ्यर्थियों को ये पता लगा जब उन्होंने सबके पेपर देखे कि यार हाँ सबका पेपर तो सेम सा था, लेकिन आयोग को यहाँ पर इसमें हर बार आयोग कुछ ना कुछ गलती कर रहा है। इतना बड़ा आयोग होने के पश्चात भी लोक सेवा आयोग देखिए पीसीएस की भर्ती कराता है, हमारे राज्य का सबसे बड़ा आयोग है जो कि बड़े-बड़े एग्जामिनेशन को कराता है, लेकिन ऐसी छोटी-मोटी गलतियाँ ही करेगा। इससे पहले भी आपको पता है कि जो पटवारी लेखपाल का एग्जाम पेपर हुआ था उसमें भी एक बार कैंसिल होने के बाद में दोबारा वो पेपर हुआ था, उसमें भी सवाल उठे थे। और यहाँ पर फिर से दोस्तों ये ए, बी, सी और डी वाले क्रमांक का चक्कर है। तो फिलहाल दोस्तों आयोग का ये कहना है कि इससे शुचिता किसी प्रकार से प्रभावित नहीं होती है। I hope दोस्तों ऐसा ही हो देखिए, क्योंकि मेहनती छात्र जो है वह लगातार तैयारी कर रहे हैं। कुछ अभ्यर्थियों के नंबर दोस्तों अच्छे भी आ रहे हैं। अभी मैंने देखा कि कुछ अभ्यर्थी कमेंट्स भी कर रहे थे कि सर मैं सेवेंटी प्लस जा रहा हूँ या सेवेंटी थ्री फोर के आसपास में जा रहा हूँ, तो वो दोस्तों एक अच्छा स्कोर है, ठीक है। और टॉप स्कोर भी आप इस एग्जाम में यही मान के चलिए दोस्तों कि जो टॉपर होगा वह आपका 75 या इसके आसपास ही रहने वाला है। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो कट ऑफ है वह कम जाने की संभावनाएँ है, ठीक है। बाकी संपूर्ण प्रदेश में परीक्षा पूर्णतः शुचितापूर्ण व निर्विघ्न ढंग से परीक्षा केंद्रों पर संपन्न हुई है। परीक्षा के दौरान किसी भी परीक्षा केंद्र पर आयोग की परीक्षा संबंधी अनियमितता अथवा नकल संबंधी शिकायत प्राप्त नहीं हुई है। परीक्षा के उपरांत विभिन्न माध्यमों से प्रश्न पत्र की सीरीज को आधार बनाकर प्रसारित हो रही सूचनाएँ पूर्णतः भ्रामक व असत्य है, ठीक है। तो ये है दोस्तों आपका UKPSC का प्रेस नोट। अब दोस्तों देखिए आप लोगों का एग्जाम पेपर हो चुका है, किसका? कनिष्ठ सहायक का। इसका सिलेबस थोड़ा सा डिफरेंस सा था, इसीलिए दोस्तों इसका जो पेपर है ना, वह इसका जो पेपर है उसका लेवल पटवारी से भी हार्ड है दोस्तों, ठीक है। पटवारी क्या आप ये मान के चलिए जो पीसीएस प्री का एग्जाम पेपर UKPSC के द्वारा करवाया गया था ना, तो कहीं ना कहीं उसी लेवल का एग्जाम पेपर UKPSC के द्वारा कनिष्ठ सहायक का करवा दिया गया है। लेकिन दोस्तों इसमें एक अच्छी चीज़ आप लोगों के लिए ये है कि देखिए पेपर हार्ड आने से ना आपको डिसअपॉइंटेड नहीं होना। बहुत सारे अभ्यर्थी कह रहे हैं यार सर कि मेरे 45 आ रहे, 40 आ रहे हैं, यार पेपर देखिए उतना कम स्कोर का भी नहीं था। अगर आप लोग ने अच्छी तरीके से पढ़ा होगा तो आप अच्छा स्कोर भी कर सकते थे। पैंसठ पैंसठ सत्तर के आसपास में आप दोस्तों स्कोर कर सकते थे, क्योंकि देखिए आपका स्कोरिंग सेक्शन क्या है, आपका स्कोरिंग सेक्शन है उत्तराखंड। उत्तराखंड दोस्तों अच्छी आई है, उत्तराखंड का कोई भी प्रश्न ऐसा ज़्यादा हार्ड नहीं है जिसमें आप घूम जाएं। दो तीन प्रश्नों को छोड़ के, जो सांख्यिकी डायरी से तीन प्रश्न आए हैं उनको छोड़ करके दोस्तों बाकी सभी चीज़ें आपने किताबों में पढ़ी हुई होंगी, ठीक है। ऐसे हिंदी की बात करें तो हिंदी में जिन भी अभ्यर्थियों ने मेहनत करी होगी अच्छी तरीके से, आपका उपसर्ग और प्रत्यय वाले सेक्शन पर ध्यान दिया होगा, आपका मुहावरे वाले सेक्शन पर ध्यान दिया होगा, लोकोक्ति वाले सेक्शन पर ध्यान दिया होगा, या फिर और क्योंकि और तो बेसिक से क्वेश्चन थे कुछ, ठीक है। तो इन सेगमेंट्स पर जिन्होंने ध्यान दिया होगा तो उनका वो वाला सेक्शन भी अच्छा होगा। देखिए रीजनिंग में मैं थोड़ा सा कहता हूँ, क्योंकि रीजनिंग में UKPSC के द्वारा पूरी मैथ्स पूछ दी गई है रीजनिंग की जगह पे, क्योंकि मैथ्स वाले ही वो सारे क्वेश्चन थे दो क्वेश्चनों को छोड़ के। तो रीजनिंग में थोड़ा सा ये हो सकता है कि यार आपको थोड़ा सा अलग सा लगाओ, लेकिन देखिए साइंस में भी तीन, दो तीन जो क्वेश्चन थे वो ठीक ठाक थे। बाकी जीएस का लेवल दोस्तों थोड़ा सा हार्ड ये था, लेकिन करंट अफेयर्स जो थे वह सभी करवाए हुए थे। आपको पता है कि यूट्यूब में मेरे द्वारा भी आपको करंट अफेयर्स की वीडियोस प्रोवाइड कराई गई थी, उसी में से चार से पाँच प्रश्न आपसे पूछ लिए गए थे। तो ये दोस्तों जो पेपर का लेवल था ना, ये था साठ ही पैंसठ से सत्तर के बीच में, ठीक है। बाकी अगर आपका स्कोर कम आ रहा है दोस्तों तो कोई बात नहीं, आपको डिसअपॉइंटेड नहीं होना है यार। देखिए एग्जाम आते रहते हैं, जाते रहते हैं, हर कोई एग्जाम आपको कुछ ना कुछ सीख दे के जाता है, तो इसलिए आप लोग तैयारी दोस्तों करते रहें। आगामी आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम पेपर है तो उसके लिए आप दिल लगा के मेहनत करें दोस्तों। अगले महीने आपका अप्रैल में हुआ एग्जाम पेपर होना है, तो एक महीने का समय अभी भी आप लोगों के पास में बचा हुआ है उस एग्जाम पेपर के लिए। उसी के बाद में दोस्तों फिर आपके जो पुराने पेपर्स हैं, शायद पटवारी लेखपाल का जो रिजल्ट है दोस्तों वह भी आपका अप्रैल लास्ट लास्ट तक दोस्तों आ जाएगा। अभी इस हफ्ते आपका, इस महीने आपका जो है मार्च में कनिष्ठ सहायक का एग्जाम पेपर का रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। फिर देखिए वीडियो वीडियो और वन दरोगा इनके री एग्जाम की बातें भी दोस्तों सामने हो रही हैं। तो आप लोग दोस्तों निरंतर तैयारी आप करते रहें, क्योंकि आप समय कम बचा हुआ है। जो आपके मेन मेन एग्जाम हैं दोस्तों वह हो गए हैं। इसके बाद में फॉरेस्ट गार्ड के बाद में मेरे ख्याल से बहुत लंबे गैप के बाद में फिर आप लोगों के जो अन्य एग्जाम पेपर्स हैं वह होंगे। इसलिए दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड में जो भी अभ्यर्थी बचे हुए हैं जिनका पेपर है वह अच्छी तैयारी करते रहें। बाकी अभी दोस्तों एग्जामों के जब रिजल्ट आएंगे ना तो उसमें देखिए बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने पटवारी लेखपाल भी दिया, कनिष्ठ सहायक में भी दिया, वहाँ पे भी उनका अच्छा स्कोर है और यहाँ पर भी उनका अच्छा स्कोर है, तो वो पटवारी लेखपाल ही ज्वाइन करेंगे। तो इस उसमें क्या होता है कि इन जो छोटे पद होते हैं जैसे कि कनिष्ठ सहायक हो गया जो ट्वेल्थ बेसिस पे होते हैं जिनका ग्रेड पे कम होता है, तो यहाँ पर वेटिंग आने के भी चांसेस बने रहते हैं। तो इसलिए आप लोग दोस्तों टेंशन ना लें, फिलहाल आप लोग कंटिन्यू पढ़ाई करते रहें और इस पेपर को अभी फ़िलहाल अपने दिमाग से निकाल दें, बाकी अपना जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उस पर पढ़ते रहें। उत्तराखंड हिंदी और जीएस वाले सेक्शन पे दोस्तों ज़्यादा काम करें, क्योंकि वहीं से आपके अच्छे अच्छे प्रश्न UKPSC के द्वारा पूछे जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, बाकी आप लोग भी अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि अभी तक आपका स्कोर लगभग कितना जा रहा है। सो धन्यवाद दोस्तों।